Dear students, welcome to the lecture on water quality assessment. और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे कैसे हम water quality assessment कर सकते हैं on the basis of water quality index और water quality index कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे पहले लेक्चर में आपने देखा था कि कौन कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जो एसेस किए जाते हैं क्वालिटी वाटर की क्वालिटी को देखने के लिए कि वो पीने योग्य है या नहीं है। तो इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आप देखेंगे जो WQI है, जो water quality index है, ये हमें बताती है कि जो वाटर है ये drinking purpose के लिए यूज किया जा सकता है या नहीं। तो कैसे हम इसे कैलकुलेट करते हैं उसको हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये water quality assessment के लिए आपने देखा था कि हमें biological, physical and chemical parameters देखने होते हैं in relation to natural state, anthropogenic effect and future usage. और इसको हम देखते हैं with reference to certain quality standards. जैसे हमने देखा था कि WHO के स्टैंडर्ड हो सकते हैं या BIS के स्टैंडर्ड हो सकते हैं या ICMR के स्टैंडर्ड हो सकते हैं। तो एक स्टैंडर्ड लेके हम उसके रिलेशन में biological, physical and chemical parameters को देख सकते हैं कि ये जो नेचुरल वाटर होता तो कैसा होता, कैसे कैसे पैरामीटर होते और इस पर क्या कोई एंथ्रोपोजेनिक इफेक्ट है या नहीं है, और ये जो water quality है ये किस पर्पज के लिए यूज की जा सकती है। इसको हम क्वालिटी स्टैंडर्ड से कंपेयर करते हैं, जो भी पैरामीटर्स हम मेजर करते हैं। और ये जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं ये हर water quality के लिए अलग-अलग होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर हमें डोमेस्टिक water quality को देखना है तो उसके लिए स्टैंडर्ड कुछ और होंगे, अगर हमें इंडस्ट्रियल purpose से देखना है तो स्टैंडर्ड का लेवल कुछ और होगा, और अगर हमें इरिगेशन purpose से देखना है तो उसमें जो स्टैंडर्ड्स हैं उनका लेवल कुछ और होता है। तो डिफरेंट लेवल्स ऑफ स्टैंडर्ड्स होते हैं हर एक पर्पज के लिए। तो यहाँ पर जो अब आपने देखा कि अलग-अलग पैरामीटर्स हम देखते हैं, हमने फिजिकल पैरामीटर्स देखे तो फिजिकल पैरामीटर में जैसे हमने कलर देखा या हमने on the basis of odour कहा कि ये पानी पीने योग्य है या नहीं है, पीने के लायक है या नहीं है। ऐसे हमने केमिकल पैरामीटर्स देखे कि भाई इसका जो एक स्टैंडर्ड जो यूनिट उसकी है वहां तक उसको वो अलाउड है, वो drinking purpose के लिए यूज किया जा सकता है। तो अब ये क्योंकि पैरामीटर्स अलग-अलग हैं, आपने देखे थे, जैसे हम कहेंगे कि आयरन है तो आयरन को अगर हम देखेंगे तो आयरन क्या होगा, वो आयरन का लेवल जो है पर्टिकुलर लिमिट तक तो एक्सेप्टेबल है और एक यूनिट के बाद जो एक्सेप्टेबल नहीं है। या अगर हम उसकी टर्बिडिटी की बात करेंगे तो टर्बिडिटी के बारे में हम देखेंगे तो एक पर्टिकुलर लिमिट तक वो जो अलाउेबल है उसके बाद नहीं है। तो लेकिन इन सब की यूनिट क्या होती है, अलग अलग होती है। किसी की यूनिट एमजी पर एमएल में होती है, किसी की यूनिट जो है वो आप देखेंगे ग्राम पर लीटर में हो सकती है, किसी की यूनिट जो है वो डेसी साइमन पर सेंटीमीटर हो सकती है। तो सारे पैरामीटर्स जो है उनकी यूनिट्स अलग अलग होती हैं। तो हम क्या करते हैं कि एक ऐसा इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं जिसे हम water quality index कहते हैं, जो क्या करता है, it minimizes water quality parameter information to common scale and combines them into a single value. तो ये WQI क्या करता है कि जो हम इतने सारे पैरामीटर लेते हैं, मैंने मान लीजिए दस पैरामीटर लिए, मैंने पीएच लिया, मैंने ईसी लिया, टीडीएस लिया, कलर लिया, टेम्परेचर लिया, आयरन लिया, मैग्नीज लिया, इस तरीके से मैंने दस पैरामीटर ले लिया, लेकिन उन दस पैरामीटर का अलग अलग लेवल होगा जो अलाउेबल होगा। उसके अलावा उनकी जो यूनिट्स होंगी वो अलग अलग होंगी। तो इतने सारे पैरामीटर को हम अलग अलग जब देखेंगे तो अलग अलग हम क्या निकालेंगे, उसका जो अलग अलग कंक्लूजन निकालेंगे कि आयरन इतना है तो ये पीने योग्य नहीं है, फिर हम कहेंगे पीएच इतना है तो ये बेकार हो गया। तो हम अलग अलग पैरामीटर के रिलेशन में बताएँगे कि वो वाटर क्वालिटी कैसी है। लेकिन एक हमने क्या किया, तो इस तरीके से आपने देखा कि जो WQI है वो क्या करता है कि एक कॉमन स्केल जनरेट करता है। कॉमन स्केल जिसमें कि डिफरेंट पैरामीटर्स की जो डिफरेंट यूनिट्स थी उनको एक कॉमन स्केल में ले आएगा। तो इस तरीके से ये एक बहुत अच्छा इंडिकेटर है जो कि इंडिकेट करता है ड्रिंकिंग वाटर क्वालिटी को। और ये WQI क्या करता है, it shows the combined effect of different water quality parameters. तो सारे क्वालिटी पैरामीटर्स जो भी हम चूज करेंगे उनके कंबाइंड इफेक्ट को ये शो करता है। And this index facilitates a simpler and easier interpretation of the data rather than assessing each parameter. तो ये किसमें हेल्पफुल है कि ये डाटा को जो है वो सिंपल वे में इंटरप्रेट करने में हेल्पफुल है, बजाय इसके कि हम एक एक पैरामीटर के बेसिस पर एसेस करें वाटर क्वालिटी को। हम एक कंबाइंड इफेक्ट लेते हैं पैरामीटर्स का और उससे एसेस करते हैं वाटर क्वालिटी पैरामीटर, क्योंकि आप देखेंगे कि ये एक कॉमन स्केल को जनरेट करता है। तो वाटर क्वालिटी इंडेक्स कैसे हम मेजर कर सकते हैं? हॉर्टन ने 1965 में वाटर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर करने के लिए जो मैथमेटिकल मॉडल दिया उसके अकॉर्डिंग हम चार स्टेप्स के थ्रू इस वाटर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर कर सकते हैं। फर्स्ट स्टेप क्या होता है इसमें? पैरामीटर्स का सिलेक्शन, कि कौन-कौन से पैरामीटर्स हम वाटर क्वालिटी इंडेक्स को मेजर करने के लिए लेंगे। सेकंड स्टेप होगा calculation of weightage. Weightage calculate करेंगे हम ईच पैरामीटर का।
थर्ड स्टेप में हम क्या करेंगे, calculation of sub index. Sub-index calculation करने के बाद फिर हम WQI इवेल्युएट करेंगे और WQI क्या होता है, summation of WQI into QI। तो ये जो स्टेप्स हैं इनके थ्रू हम क्या करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे WQI की, जिसे हम एक एक्सेल फाइल से आपको इजी वे में शो करेंगे कि कैसे हम WQI calculate कर सकते हैं। तो ये एक एक्सेल फाइल है और इस एक्सेल फाइल में एग्जाम्पल के लिए हमने देखिए जो पैरामीटर्स लिए हुए हैं। तो सबसे पहले हमने पैरामीटर्स का सिलेक्शन किया हुआ है, जैसे हमने पीएच लिया है, टीडीएस लिया, total dissolved solids, then total hardness, calcium, magnesium, sulphate ions, chloride, fluoride, nitrate, iron, manganese, sodium and potassium. तो कुछ पैरामीटर्स हमने ले लिए हैं और इन पैरामीटर्स को सेलेक्ट करने के बाद ये जो मैंने आपको टेबल दी है ये है सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में हम क्या करते हैं, Weightage कैलकुलेट करते हैं। तो Weightage को हमने डब्ल्यू आई कहा। तो अब आप देखिए इस डब्ल्यू आई के लिए सबसे पहले हमें क्या कैलकुलेट करना होता है, एस आई। एस आई क्या है, एक्चुअल में एस आई क्या है, स्टैंडर्ड वैल्यू है। इस इन पैरामीटर्स की जो स्टैंडर्ड वैल्यू है वो ये दी हुई है। हम चाहे BIS ले लें, हम WHO से इसको क्या कर सकते हैं, WHO से स्टैंडर्ड वैल्यू को ले सकते हैं। तो डिफरेंट पैरामीटर्स की जो स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं विद their units हमने यहाँ पर ले ली। जो मैक्सिमम यूनिट्स हैं वो आ, क्या है, जो एम जी पर एम जी पर लीटर में है और ये पीएच इसकी कोई यूनिट नहीं है। तो ये स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं। फिर हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, देखिए डब्ल्यू आई कैलकुलेट करना है हमें Weightage. तो Weightage को कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो एस आई है इस एस आई का हम one upon S I calculate कर लेंगे। तो हम ये जो भी स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, ये पूरी calculation is based on the standard values. तो इस इन पैरामीटर्स की स्टैंडर्ड वैल्यूज पर बेस्ड है Weightage का कैलकुलेशन। तो हमने क्या किया, one upon S I calculate कर लिया। जब हमने one upon S I calculate कर लिया और उसका क्या कर लिया, समेशन कर लिया। देखिए यहाँ पर सारी one upon S I value का समेशन है। ओके, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, के की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी होगी और के की वैल्यू क्या होती है, के की वैल्यू होती है one upon one upon S I का समेशन। ये देखिए, तो हमने ये देखिए समेशन किया हुआ है, तो हम क्या निकाल लेंगे, के की वैल्यू निकाल लेंगे। तो के की वैल्यू कैलकुलेट की, के की वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद हम स्मॉल डब्ल्यू आई का कैलकुलेशन करते हैं। स्मॉल डब्ल्यू आई क्या होता है, के अपॉन एस आई। ओके, तो के अपॉन एस आई की हेल्प से के हमने ये निकाल लिया है और वन अपॉन एस आई से इनको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें ये वैल्यूज मिल जाएंगी। ठीक है, तो अब आप देखिए हम इसमें फॉर्मूला क्रिएट कर सकते हैं। एक्सेल का ये फायदा है। देखिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं इक्वल टू, ठीक है, हम यहाँ पर लिख सकते हैं इक्वल टू, हम कैसे जनरेट करते हैं देखिए फॉर्मूला। अगर मुझे वन अपॉन एस आई निकालना है तो मैं आपको इसको कैलकुलेट करके दिखा रही हूँ कैसे हम कैलकुलेट करते हैं। देखिए यहाँ पर मैं इक्वल टू लिखूंगी और इक्वल टू लिखने के बाद one upon S I, one upon ये वैल्यू मैंने क्रिएट कर दी। तो देखिए यहाँ पर वन अपॉन एस आई, देखिए सेम वैल्यू मुझे मिल गई। तो मैं फॉर्मूला क्रिएट कर सकती हूँ। उसके बाद जब मैं इस फॉर्मूला को कॉपी करूंगी और कॉपी करने के बाद व्हेन आई पेस्ट, जब मैं इसको पेस्ट करूंगी तो ये सारी वैल्यूज क्या हो जाएंगी, पेस्ट हो जाएंगी और आप देखेंगे सिमिलर वैल्यूज मुझे जनरेट हो गई हैं। तो एक्सेल फाइल में जो, जो फॉर्मूला को जनरेट करना और उसको पेस्ट करना बहुत आसान होता है। उसके बाद हमने अगेन यहाँ पर एक फॉर्मूला जनरेट किया, यहाँ पर भी मैंने फॉर्मूला जनरेट किया है जहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, आप देखेंगे इक्वल टू अगर मैं साइन लगाऊं और मैंने इसको ये देखिए यहाँ पर वैल्यू है के की, यानी अगर मैं इसको कर दूं zero point zero six eight three eight और इससे मैं मल्टीप्लाई कर दूं किसको, इस रो को, तो मुझे क्या मिल जाएगा, देखिए सेम वैल्यू। और उसके बाद मैं अगर इसको कॉपी करूंगी तो मुझे ये सारी वैल्यूज मिल जाएंगी। देखिए ये, तो इस तरीके से आप देखेंगे कि हम ये क्रिएट कर सकते हैं एक्सेल फाइल में विद इन सेकेंड हम फॉर्मूला को डिजाइन कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे जो कैपिटल डब्ल्यू आई है वो क्या है, W I upon sigma W I. तो ये हमने इसको भी कैलकुलेशन से निकाल लिया, तो डब्ल्यू आई हमें मिल गया। ओके, तो डब्ल्यू आई जब हमें मिल गया तो हमें क्या मिल गया, Weightage मिल गया। तो जो पहला स्टेप है वो है सिलेक्शन ऑफ पैरामीटर्स। जनरली ये पैरामीटर्स लिए जाते हैं और ये पैरामीटर जब हमने सेलेक्ट कर लिए तो उनकी स्टैंडर्ड वैल्यू हमने यहाँ पे रखी है और स्टैंडर्ड वैल्यू के बाद हमने वन अपॉन एस आई निकाला, वन अपॉन एस आई से हमने डब्ल्यू आई निकाला और डब्ल्यू आई से हमने कैपिटल डब्ल्यू आई निकाल दिया। तो कैपिटल डब्ल्यू आई जो हमें मिला है ये क्या है, Weightage है। ओके, अब अगर हम इसका थर्ड स्टेप देखेंगे तो थर्ड स्टेप क्या है, थर्ड स्टेप है कि हम कैलकुलेट करेंगे Sub-index. Sub-index क्या होती है, Q I is equal to hundred into M I upon S I. So S I तो स्टैंडर्ड वैल्यू है और एम आई क्या है, मेजर्ड वैल्यू है। तो अब हमने फिर से पैरामीटर लिए और यहाँ पर स्टैंडर्ड वैल्यू रखी है, देखिए सारी स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं। एम आई जो हमारी ऑब्जर्व्ड वैल्यू आई जो हमने उस पर्टिकुलर वाटर सैंपल में देखी, तो ये एक साइट का वाटर सैंपल है। मान लीजिए मैं पचास या साठ या सत्तर साइट से वाटर सैंपल कलेक्ट करूं तो हर एक के लिए मुझे क्यू आई निकालना होगा, हर एक सैंपल के लिए, हर एक सैंपल के लिए मुझे डब्ल्यू आई निकालना होगा। क्यू आई मैंने कैसे कैलकुलेट किया है, अब ये दोनों मेरे पास है और मैंने यहाँ पर एक फॉर्मूला क्रिएट किया और फॉर्मूला क्रिएट करने के बाद मैंने किया hundred upon M I Hundred into M I upon S I तो उसको कॉपी कर लिया तो मुझे क्या मिल गई? क्यू आई की वैल्यू मिल गई। तो मुझे क्यू आई की वैल्यू भी मिल गई है और डब्ल्यू आई की वैल्यू भी मिल गई है। इसकी हेल्प से मैं क्या कैलकुलेट कर सकती हूँ? WQI. और WQI क्या होता है? Sigma W I into Q I. Okay, तो मेरे पास डब्ल्यू आई है, हम्म, मेरे पास क्यू आई है, और अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं और मैं एक फॉर्मूला क्रिएट करूं equals to this cell into this cell, तो मुझे क्या मिल जाएगा? देखिए WQI मिल जाएगा। और इस WQI को अगर मैं कॉपी करूं और यहाँ पेस्ट करूं तो क्या हो जाएगा? फॉर्मूला कॉपी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देखिए विद इन सेकेंड मैं कैलकुलेट कर सकती हूँ WQI. अब इन सबको जब मैं जोड़ दूंगी, एक WQI, दूसरा WQI, तीसरा, इन सबको मैंने जब जोड़ा तो मुझे मिला 11.6167। तो मुझे क्या मिल गई? ये WQI की वैल्यू मिल गई। तो ये क्या है? WQI। तो जब मुझे WQI मिल गया है तो अब मुझे देखना है कि ये पानी कितना सूटेबल है, पीने योग्य है या ये नहीं है। तो मान लीजिए कि ये मेरा सैंपल वन था जिसकी वैल्यू कितनी आई 11.61। तो इसको मैं किस बेसिस पर देख पाऊंगी? इसको मैं देख पाऊंगी, अगर मैं देखूं तो यहाँ पर एक water quality की बेसिस पर पांच क्लासेस में डिवाइड किया गया है वाटर सैंपल को। अगर ये जो वैल्यू है WQI की value if it is less than 25 तो water quality excellent है फॉर drinking purpose. अगर ये 26 से 50 है तो ये गुड क्वालिटी का है। अगर 51 से 75 है तो पुअर क्वालिटी है वाटर की। अगर ये 76 से 100 है, if it is 76 to 100 then इसकी जो क्वालिटी है वो वेरी पुअर क्वालिटी है। और 100 से ऊपर अगर WQI की वैल्यू आती है then it is unsuitable for drinking. तो ये फाइव क्लासेस हैं जिन क्लासेस के बेसिस पर हम कंपेयर कर सकते हैं कि water quality कैसी है, पीने लायक है या ये नहीं है। तो अब देखिए हमारी जो water quality आई है वो एक्सीलेंट आई है, क्योंकि ये जो 11 है वो किससे नीचे है, 25 से नीचे है। तो water quality कैसी है, drinking purpose के लिए एक्सीलेंट है। इसी तरीके से आप देखेंगे हमने कुछ और भी क्वालिटी निकाल के देखी है। देखिए एक हमने जो पूरा कैलकुलेशन यहाँ पर दिखाया है, एस I am आई की वैल्यू हमने यहाँ पर दी हुई है, डिफरेंट वैल्यूज हैं, तो उसके बेसिस पर जब WQI calculate हो गया है तो 44 आया। 44 मतलब 26 से 50 के बीच में, तो इसका मतलब water quality कैसी होगी, ये होगी गुड क्वालिटी। अगर मैं यहाँ पर देखूं मेरे कुछ पैरामीटर की वैल्यू अगर मैं चेंज करूं तो ये चेंज हो जाएगा। देखिए अगर ये वैल्यू मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि ये जो आयरन है मान लीजिए मेरे सैंपल में पॉइंट जीरो टू है, तो अगर ये पॉइंट जीरो है तो देखिए ये फोर्टी फाइव हो गई जो इंडेक्स की वैल्यू। देखिए धीरे धीरे अगर मेरे पैरामीटर्स की वैल्यू इंक्रीज होगी तो आप देखेंगे ये वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी।
ये आप देखिए, अगर ये जो वैल्यू है मान लीजिए मेरे पास 56 आई है तो आप देखिए ये 45 रही वैल्यू, ओके, और ये वैल्यू इसका मतलब अगेन ये क्या है, गुड क्वालिटी है। अगर मैं कहूँ कि मेरे उसमें जो सोडियम है वो इतना बढ़ गया है, इतना सोडियम है, तो देखिए अभी भी ये 45 रहा। तो ये डिपेंड करता है कि ये इसमें क्या पैरामीटर्स की वैल्यू क्या क्या है। अब आप देखिए पोटेशियम अगर 11.2 है तो अगेन अभी भी ये क्या है, गुड क्वालिटी। तो डिपेंड करेगा कि जो मेरी मेजर्ड वैल्यू है, जो मेरी ऑब्जर्व्ड वैल्यू है वो कितनी आई है, तो उसके बेसिस पर ये जो इंडेक्स है वो क्या हो जाती है, चेंज होती रहती है। और चेंज जब ये हो जाएगी तो चेंज होने के बाद आप देखेंगे कि ये जो वैल्यू है वो चेंज होगी और चेंज होने के साथ ही यह बताएगी कि ये जो क्वालिटी है ये पीने योग्य है या ये नहीं है। तो इस तरीके से आप देखेंगे जो पांच कैटेगरी हैं on the basis of WQI हम बता सकते हैं कि ये जो पानी है ये पीने योग्य है या नहीं है। तो इसी तरीके से कुछ और भी इंडिसेस हैं जो कि हैवी मेटल्स पर बेस्ड होती हैं, तो उनके बेसिस पर भी हम बता सकते हैं कि ये जो पानी है ये ड्रिंके, ड्रिंकेबल है या ये पोर्टेबल यूज के लिए किया जा सकता है यूज या नहीं किया जा सकता। So this is all about the WQI, water quality index को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं on the basis of combination of different physical, biological और केमिकल पैरामीटर्स जो कि उनका कंबाइंड इफेक्ट शो करता है। और कंबाइंड इफेक्ट जो है वो उसके, अ, और जाना ज़्यादा अच्छा है कि हम उसको देखें कि उसके बेसिस पे वाटर क्वालिटी कैसी है, बजाय हम अलग-अलग पैरामीटर के ऊपर बेस्ड बताएं water quality. Okay, so this is all about the water quality index calculation and, uh, the, uh, determination of water quality on the basis of this WQI value. So thank you very much.